हेलो बच्चों, आज मैं आपको क्लास टेंथ जिसका सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स, इसकी वर्कशीट नंबर थर्टीन समझाऊँगी, जिसकी डेट है हमारे पास थर्ड अगस्त टू थाउजेंड ट्वेंटी। ठीक है, इस वर्कशीट में हम क्या समझने वाले हैं, इस वर्कशीट में हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन के बारे में जानेंगे। लिखा है जैसे कि यहाँ पर एन इंट्रोडक्शन, ठीक है ना। देखो सबसे पहले यहाँ पर आपको कह रहा है कैन यू रिकॉल, तो चलिए देखते हैं क्या हमसे रिकॉल करने के लिए कह रहा है। फर्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है a x square plus b x plus c is the standard form of dash polynomial. तो ये कौन से पॉलिनोमियल के स्टैंडर्ड फॉर्म है? तो देखो ए एक्स स्क्वायर है यहाँ पर जिसकी पावर टू, तो इसका मतलब ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है, ठीक है। उसके बाद सेकंड में आपसे कह रहा है ये द ओनली वेरिएबल, वेरिएबल मतलब जो चेंज होता रहता है, जिसकी वैल्यू हमको निकालनी है। जैसे कि आप देख रहे हो इस इक्वेशन में आपको x मिला हुआ है, आपको x की वैल्यू तो निकालनी होगी, रूट्स जो निकालते हैं हम तो वो x निकालते हैं, तो यहाँ पर आ जाएगा x, ठीक है। थर्ड में आपसे कह रहा है here a b and c are dash number, तो जो आपको ये a b और c दे रखे हैं ये कौन से नंबर है, तो ये होते हैं हमारे पास रियल नंबर्स, ठीक है ना। चलिए कैन यू रिकॉल तो हमारे यहाँ कंप्लीट होता है। अब बात आती है यहाँ पर what if we make this quadratic polynomial equal to zero. अगर हम इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को, जिसकी अभी हमने ये बात की, किसकी, a x square plus b x plus c की, अगर हम इसको जीरो के इक्वल रख दें तो क्या होगा, कुछ नहीं, तो ये हमारी स्टैंडर्ड फॉर्म बन जाएगी, तो it will become a quadratic equation. तो so a x square plus b x plus c is equal to zero is the standard form of quadratic equation. तो अगर हम इसको जीरो के इक्वल रख देंगे तो ये हमारी क्या बन जाएगी, स्टैंडर्ड फॉर्म बन जाएगी किसकी, क्वाड्रेटिक इक्वेशन की, ठीक है, जिसमें सब चीजें सेम है, ए बी सी मेरे रियल नंबर ही रहेंगे और एक्स मेरा वेरिएबल ही रहेगा, ठीक है ना। तो अब आपको स्टैंडर्ड फॉर्म पता चल गई है कि इसमें एक वेरिएबल होता है और तीन रियल नंबर होते हैं, ठीक है, और इसकी डिग्री क्या होती है हमारे पास टू होती है, ठीक है। अब यहाँ पर वही आपको एग्जाम्पल देके बता रखा है। हाँ, एक चीज यहाँ पर आपको दे रखी है, वो क्या, देखो एक ही इक्वेशन दे रखी है जो हाईलाइट कर रखी है इन्होंने ग्रीन कलर से, ये क्या ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है? क्वाड्रेटिक इक्वेशन तो ये है क्योंकि इसकी x के पावर टू है, लेकिन ये स्टैंडर्ड फॉर्म नहीं है क्वाड्रेटिक इक्वेशन की। और क्यों नहीं है ये स्टैंडर्ड फॉर्म क्वाड्रेटिक इक्वेशन की? क्योंकि देखो स्टैंडर्ड फॉर्म तो ये होती है ना, a x square plus b x plus c, a x square पहले होता है, ठीक है, डिग्री जो होती है ना वो हमेशा अरेंज होनी चाहिए, मतलब बड़े से छोटी होनी चाहिए। पर आप देखो ये तो यहाँ पर लिखा हुआ है और उससे पहले x वाला है, तो इसका मतलब ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन जरूर है लेकिन ये स्टैंडर्ड फॉर्म नहीं है। तो चलिए ऐसा करते हैं, इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो कैसे करेंगे, कुछ नहीं करना आपको, उठा के इसको आगे ले आओ और इस फोर एक्स को पीछे कर दो।
लो, बन गई आपकी स्टैंडर्ड फॉर्म, ठीक है ना। तो देखो वही चीज यहाँ लिखा हुआ है, it is not standard form. For standard form we have to arrange the terms the decreasing order of the power as. तो देखो उन्होंने भी वही अरेंज कर दिया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर आपको सब कुछ वही बता रखा है कि स्टैंडर्ड फॉर्म क्या है और आपको रूट्स निकालने हो मतलब, ठीक है, तो आप उसको कैसे निकालोगे, ठीक है ना। हम इनको क्वेश्चन से समझेंगे डायरेक्ट, ठीक है। तो मैं आपको डायरेक्ट ट्राई और सेल्फ के क्वेश्चन समझाती हूँ। फर्स्ट क्वेश्चन में आपसे कह रहे हैं राइट, आपको एक इक्वेशन दे रखी है और कह रहा है उसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखो। तो देखो देख के ही पता चल रहा है <clears throat> क्वाड्रेट सॉरी क्वाड्रेटिक इक्वेशन तो है लेकिन स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है। तो कैसे लिखेंगे इसको? अभी एक एग्जाम्पल हम पीछे करके आए हैं, आए ना, तो एक्स स्क्वायर पहले आना चाहिए ना, तो चलिए एक्स स्क्वायर को पहले कर देते हैं, इलेवन एक्स को फिर करते हैं और थर्टी कांस्टेंट वाले को उधर ले जाते हैं। आ गई मेरी ये स्टैंडर्ड फॉर्म, ठीक है। आप इज इक्वल्स टू जीरो, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर टू में कह रहा है the degree of polynomial in quadratic equation. क्या डिग्री होती है क्वाड्रेटिक इक्वेशन में? टू, वही तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है। तो देखो जैसे यहाँ पर x की पावर टू है, हाईएस्ट पावर टू होती है ना क्वाड्रेटिक में, तो हमने यहाँ लिख दिया टू, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। इसमें आपसे कह रहा है which of the following is quadratic equation. कह रहा है इनमें से बताओ कौन सी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। तो देखो जिसमें एक्स स्क्वायर हो, जो ऐसे स्टैंडर्ड फॉर्म बना रही हो, वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, नहीं तो नहीं है, ठीक है ना। सॉल्व करने की पूरी जरूरत नहीं है, कुछ पार्ट्स तो ऐसे ही देख के पता चल जाएंगे। जैसा कि अगर मैं ये फर्स्ट पार्ट मैंने यहाँ लिखा है, देखो ये तो कट हो गया, क्योंकि हमको पता है जब लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड पे दोनों सेम सेम नंबर होते हैं और साइन भी सेम होते हैं तो वो कट जाते हैं, है ना। तो इसका मतलब ये तो ये बचा आपके पास, तो nine x plus one plus seventy nine is equals to zero बचा। तो क्या ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है? नहीं, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं है। क्यों? क्योंकि इसमें एक्स स्क्वायर तो है ही नहीं, वो तो कट गया, ठीक है ना। तो आपसे सिर्फ ये पूछ रहा है कि कौन सी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, तो आप यहाँ लिख दोगे no it is not a quadratic equation, it is not a quadratic equation, ठीक है। चलिए सेकेंड पार्ट देखिए हम इसका। तो twelve x square minus seven is equals to zero है। अभी आप सोच रहे होंगे कि ये भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं होगी, क्यों? क्योंकि उसकी स्टैंडर्ड फॉर्म तो a x square plus b x plus c होती है, लेकिन यहाँ पर एक्स वाला तो कुछ है ही नहीं। कोई बात नहीं, हम उसको बना सकते हैं एक्स वाला जीरो एक्स। अब ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, बिल्कुल है ना। क्वाड्रेटिक इक्वेशन में सिर्फ आपको यही चेक करना होता है कि एक्स स्क्वायर है या नहीं आपके पास। कांस्टेंट टर्म हो या ना हो ऐसा कुछ नहीं है कि होनी ही कंपलसरी है, नहीं भी होगी तो भी चल जाएगा, जीरो लगा देंगे हम, ठीक है। सेम ऐसी बी एक्स वाला भी कर सकते हैं, पर ए एक्स स्क्वायर जरूर होना चाहिए, ठीक है। तो यस, अब इसके आगे आप लिख देना it is a quadratic equation, ठीक है। चलिए सी पार्ट देखते हैं।
Three x square plus eleven x plus fourteen is equals to x और ब्रैकेट में three x plus five x, ठीक है। तो three x square plus eleven x plus fourteen is equals to, तो ये आ जाएगा मेरा eight x, three x plus five x eight x, और एट एक्स में एक्स को मल्टीप्लाई किया तो एट एक्स स्क्वायर। सॉल्व कर लेते हैं एक बारी, अगर एक्स स्क्वायर बचा तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है और अगर कट गया तो नहीं होगी, ठीक है ना। तो देखो आप बन रही है ये तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन, मुझे देखने में ही लग रहा है कि ये बन रही है, बिल्कुल बन रही है, बन गई ना स्टैंडर्ड फॉर्म में ही, एक्स स्क्वायर भी एक्स भी और कांस्टेंट भी है, तो yes it is a quadratic equation, ठीक है। चलिए लास्ट पार्ट डी पार्ट और देखते हैं इसका, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। ये तो डायरेक्ट ही दे रखी है, स्टैंडर्ड फॉर्म ही है। अब आप सोच रहे होंगे यहाँ तो माइनस है, कोई बात नहीं, एक्स स्क्वायर के आगे माइनस है तो इसके आगे वन है, इसका मतलब यहाँ पर आपको ए की वैल्यू माइनस वन दे रखी है। ऐसा जरूरी नहीं है कि ए हमेशा प्लस में ही हो, माइनस में भी हो सकता है, ठीक है। तो ये तो डायरेक्टली लिख सकते हो, yes it is a quadratic equation, ठीक है ना। चलिए last question, question number four और देख लेते हैं, फिर हमारी ये वर्कशीट यहाँ कंप्लीट हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर फोर है आपके पास, कन्वर्ट इन क्वाड्रेटिक इक्वेशन। अच्छा, आपको एक स्टेटमेंट दे रखी है और आपसे कह रहा है कि उसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन में आपको कन्वर्ट करना है, ठीक है। देखो, the difference of two digit is three and their product is two seventy. कह रहा है अगर आप दो डिजिट लो और उनका डिफरेंस करो तो थ्री आएगा, डिफरेंस मतलब माइनस करो उनको तो, ठीक है। और अगर प्रोडक्ट करो, प्रोडक्ट मतलब मल्टीप्लाई करो तो टू सेवेंटी आएगा। अब डिजिट्स मुझे नहीं पता है, तो लेट फर्स्ट डिजिट मैंने मान ली यहाँ पर x, तो फिर सेकंड डिजिट होगी क्या? देखो y आप नहीं मान सकते क्योंकि वन वेरिएबल ही चाहिए होता है हमको यहाँ पर, तो सेकंड डिजिट मेरी x माइनस थ्री होगी ना, क्योंकि दो डिजिट का डिफरेंस थ्री है। तो अगर एक x है तो दूसरी उसमें से थ्री माइनस कर दूं तो दूसरी आ जाएगी, ठीक है। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इन दोनों डिजिट का प्रोडक्ट अगर मैं करूं तो वो मेरा टू सेवेंटी है, ठीक है ना। तो ये इसके साथ भी मल्टीप्लाई कर और ये इसके साथ भी, तो x into x x square, x को थ्री से क्या थ्री एक्स, इसको मैं इधर ले आई और इधर जीरो आ गई, बन गई क्वाड्रेटिक इक्वेशन। और आपको सिर्फ क्वाड्रेटिक इक्वेशन में कन्वर्ट करना है, तो ये हमने कन्वर्ट कर दिया, आगे सॉल्व तो आपको करना ही नहीं है, ठीक है ना। तो ये था आपके पास क्वेश्चन नंबर फोर। इसी के साथ ये worksheet 13 कंप्लीट होती है। अब वर्कशीट नंबर 14 जो है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.